पन्ना जिले में स्वास्थ्य विभाग की एक और बड़ी लापरवाही सामने आई है। आपको बता दें कि यहां एम्बुलेंस ना मिलने और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से भगा देने पर एक लाचार बेटे ने अपनी 90 साल की बुजुर्ग मां कमलाबाई चौधरी को रिक्शा पर लेकर 25 किलोमीटर दूर जिला चिकित्सालय पन्ना लाया। पीड़ित पुत्र ने आरोप लगाया है कि उसकी मां, जो कि मानसिक रूप से विक्षिप्त है, घर में अचानक गिर गई थी, जिसे लेकर वह सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र देवेंद्र नगर पहुंचा, जहां पहले उसका इलाज किया। जब उसे दोबारा तकलीफ हुई तो वह फिर लेकर पहुंचा, जिसके बाद स्टाफ नर्सों के द्वारा उसे जिला चिकित्सालय पन्ना जाने के लिए कहा गया। बुजुर्ग ने एम्बुलेंस के लिए गुहार लगाई, लेकिन किसी कारणवश एम्बुलेंस नहीं मिली तो पुत्र अपनी मां को रिक्शे में बैठाकर 25 किलोमीटर दूर जिला चिकित्सालय लेकर चल पड़ा। जब रास्ते में समाजसेवी ने उसे रिक्शे पर मां को ले जाते हुए देखा तो पूरा वाकया पूछा। फिर उसके बाद समाजसेवी ने ऑटो बुलाकर उसकी मदद की और उसे जिला चिकित्सालय पन्ना में भर्ती कराया। पूरे मामले में जब सीएमएचओ डॉक्टर बीएस उपाध्याय से बात की गई तो उन्होंने मामले से पल्ला झाड़ते हुए कहा कि यह महिला सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र देवेंद्र नगर पहुंची ही नहीं है और मामले की जांच की बात कहकर अपना पल्ला झाड़ लिया।
कटोरा में धर लो, कटोरा में।
और इसको थोड़ा गिर पड़ी तो चोट लग गई है सर, पैर में और हाथे में। तो इसको अस्पताल दिखाए सर, एक चक्कर दिखाए तो ठीक, दोबारा गए तो कोई नहीं लिया, तो यहाँ पन्ना भगत आए हैं सर, पन्ना में हो रही है सर। यहाँ ऐसे फिर वहाँ बहुत परेशान रहे सर,
कैसे परेशान है?
सर परेशान रहे डुकरिया में। फिर वहाँ से फिर वहाँ वीडियो वाले रहे, कहीं रहे हो जहाँ रहे हो तो देखी नहीं, तो फिर उनने साधन सर करवाई नहीं।
नहीं नहीं।
पन्ना से जा रहे थे देवनगर, तो रास्ते में एक रिक्शा में एक अम्मा को बैठा रहे, एक बुजुर्ग आदमी गड्ढा रहा था। तो हमने बोला भैया क्या हो गया, तो वे बोले कि भैया अस्पताल गए थे, देवनगर अस्पताल गए थे, तो वहाँ से एम्बुलेंस नहीं मिली। तो हमने वहाँ की गाड़ी मोड़ी, फिर हमने कहा हम बाद में चले जाएंगे देवनगर। हमने उसको पहले बोला कि प्यास लगी, तो हमने फिर ढाबा से पानी की वाटर मौका उसको पानी पिलाया उसको। फिर हम उसको गाड़ी छोड़ के उसके साथ में हमने एक लड़के को और बुलाया ढाबा से उठा के।
ये महिला अभी हमने बात की टेलीफोनिकली अपने बीएमओ से कंफर्म किया है, तो वो महिला अस्पताल पहुंची ही नहीं है। बीएमओ ने यह भी बताया कि सीसीटीवी कैमरे में भी देखा गया, लेकिन महिला आई ही नहीं है अस्पताल। ये एक झूठी और भ्रामक खबर है।
अच्छा, जो महिला दिखती है तो वो जो वीडियो में दिख रहे हैं बाहर।
जब वो अस्पताल आई नहीं है तो इस महिला के बारे में बताना संभव नहीं है।